दोस्तों बड़े arms मतलब बड़े biceps, triceps को नहीं चाहता है। हर कोई 16 का डोला चाहता है। देखे biceps बहुत छोटा मसल्स है। उसे ग्रो होने में थोड़ा टाइम तो लगता ही है। पर अगर आप चाहते हैं कि आपके arms बड़े दिखें तो triceps को ज़्यादा ट्रेंड करेंगा। triceps बड़े होंगे तो arms का size बड़ा दिखेगा, arms बड़े लगेंगे और अच्छे भी दिखेंगे। तो friends, आज मैं आपके लिए आया हूँ full arms workout for beginner। अगर आप beginner हैं तो इस workout से आपके arms का size तेजी से बड़ेगा। और अगर आपको 2-4 साल हो गए हैं मतलब आप intermediate हैं तब भी आप इस workout को follow कर सकते हैं। इस workout को आप हफते में 2 दिन कर सकते हैं। तो याद रहे बीच में 2-3 दिन का gap ज़रूर हो और इस workout को 10-12 हफते तक follow करें। तो चलिए अब बात करते हैं workout के। exercise number 1 alternate biceps curl इसे आप खड़े होकर भी कर सकते हैं और बैट कर भी। खड़े होकर करें तो ज़्यादा अच्छा है। इसमें form का ध्यान रखें। body swing न करें। मतलब आगे पीछे न जूलें। सिर्फ elbow ही उपर करें। एल्बो से shoulder तक हाथ body के साथ चिप के रहें। डंबल ऊपर लाएं तो biceps को squeeze करें। दो second hold करें। फिर दीरे नीचे लाएं। इससे biceps का long head मतलब front part तेजी से बढ़ता है। इसके 4 set लगाएं। पहले में 12, दूसरे में 10, तीसे में 8 और चोथे set में 6 wrap लगाएं। हर set के बाद 1-5 min का rest ज़रूर लें। तो हर set में weight ज़रूर बढ़ाएं। एकसराइस नमबर 2 प्रीचर कल ये exercise biceps के लिए काफी अच्छी है। मैंने कई बाइब बताया है कि ये क्यों अच्छी exercise है। क्योंकि इसमें पूरी body lock हो जाती है, सिर्फ आपके biceps पर ही काम होता है। रोड ऊपर लाएं तो biceps को squeeze करें, 2 second hold करें, फिर दीरे दीरे नीचे लाएं, इसके भी 4-6 लगाएं, पहले में 12, दूसरे में 10, तीसे में 8 और 64-6 रेप निकालें, हर साट के बाद एक से डेड मिन का रेस्ट लें और हर साट में वेट ज़रूर बढ़ाएं, एकसराइस नमबर 3 हैमर कल, इसमें डंबल को इस तरह न्यूटल ग्रिप में पकड लगाएं, हर साट के बाद एक से डेड मिन का रेस्ट लें, एकसराइस नमबर 4 बाइसेप्स के बिल कल, इसमें इस मशीन पर ये छोटी रोड लगा का बाइसेप्स कल लगाएं, फॉम वैसे ही रखें, बोडी ना हिलाएं, एल्बो से शोल्डर तक हाथ, बोडी से राथ च पकड़ें, ये एकसराइस ट्रैसेप्स के लोंग हेड के लिए है, ट्रैसेप्स बड़ा बनता है, जब बार को नीचे लाएं तो निपल के नीचे टच करें, ट्रैसेप्स को चीतरन स्टेच करें, ट्रैसेप्स पर खिचाव महसूस करें, फिर उपर लेकर जाएं तो ट्रै पर रखें इसके चार सेट लगाएं पहले में बारा दूसे में दस तीसे में आठ और चोते सेट में छे रप लगाएं और हर सट के बाद एक से डिटमिट का रस्ट लें एक्सरसाइज भी ट्रैसप्स के लिए बहुत अच्छी है इससे ट्रैसप्स में कटिंग आती है इसके चार सेट लगाएं पहले में बारा दूसे में दस तीसे में आठ और चोते सेट में बी आठ रप लगाएं हर सट के बाद एक से डेड़ मिट का रस्ट लेग एक्सरसाइज नुम्बर सैवन ओवरहेड डंबल एक्सरस्ट लें इससे भी आप बैटकर कर सकते हैं और खड़े सब में 8 रप लगाएं ह完aceut के बाद 6 एक से dernière बीया रख सकते हैं और नीचे भी अगर आप 20 रप तक अराम से लगा लेते हैं तो अपने फ्रेंड ये हलपर से अपनी धाइप अप वेट रखवा सकते हैं मतलब आपने एक्सेसाइज को थोड़ा टफ बनाना है तो फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा आमस वर्काउट है इसे beginner, intermediate कोई भी कर सकता है इस वर्काउट से आपके biceps, triceps का साइज स्तेजी से बढ़ने लगेगा बहुत अच्छा पंप आएगा एक बार ट्राइज ज़रूर करें तो फ्रेंड्स ये थी वीडियो फूल आमस वर्काउट पर वीडियो चरकते हैं तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ जिससे देखने के लिए सब्सक्राइब करना न बोलें तो मिलते हैं अगली वीडियो में बाबाई दोस्तों